साथी साथ देखें यहाँ पे लिखें डिस्पेल हो रहा है यहाँ पे इन बाक्स तारे के निसान वाला फिलाल हटाए गए बेजे गए ड्राफ ज्यादा हलो दोस्तों नवस्कार मैं हूँ कोण और आप देख रहे हैं कोण इन प्रोटेक्शन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे अपने जीमेल को हिंदी में कैसे देखें तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों जीमेल को हिंदी में देखने के लिए आप अपना पसंदीदा कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिए यहाँ पर जीमेल को क्लिक करिए या नया टैब लेकर www.gmail.com टाइप करिए जैसे ऐसा करते हैं तो google account की official page पर आपको पहुंचा दिया जाएगा जहाँ पर आप अपनी email id टाइप करिए और email id टाइप करने के बाद next को क्लिक करिए और password box के अंतर का अपना password टाइप कर दीजिए जो आपने email id create करते वक्त create किया था तो हमने अपना password fill up कर दिया है और fill up करने के बाद next को क्लिक कर दिया password सही होगा तो gmail में आपको shine in कर दिया जाएगा यह depend करता है आपके internet के speed पर देखें हमने अपने gmail में shine in कर लिया है gmail window के अंतर कर राइट हैंड टॉप में setting वाले button को क्लिक करें इसे क्लिक करते ही quick settings का एक window आ जाएगा जहाँ पर see all settings को क्लिक कर दें इस setting को complete करने से पहले दोस्तों देख लें यहाँ पर compose, inbox, start, snooze, send, drop, mode सभी के सभी English language में यहाँ पर display हो रही हैं कहीं पर भी Hindi display नहीं हो रहा है तो उसके लिए देखिए जो setting का window खुल कर आया है जिसके अंतरकत पहला general का type है इसके अंदर पहला आपको section दीख रहा है language इसके अंतरकत Gmail, display language डिस्पले हो रहा है तो इसके drop down button को click करें और इसके अंतरकत आप अपनी पसंदीदा language को select करें select करने से पहले यहाँ पर scroll करें और अपनी language को पसंद करें तो मैं नीचे की तरफ scroll कर रहा हूँ देखें यहाँ पर बहुत सी language display हो रही है जैसे नेपाली, मराथी, हिंदी, बांगला, गुजराती, पंजाबी आप जिस language में चाहें उस language में आप अपने Gmail को change कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर हिंदी को click कर दे रहा हूँ मैंने हिंदी को select किया एक्टिव करने के लिए यहाँ पर right hand side में देखें scroll bar है इसे नीचे की तरफ scroll करें या फिर mouse pointer को center में रखें और scroll wheel की मदद से नीचे की तरफ scroll करें जब तक कि यह पूरा का पूरा प्रिष्ट complete न हो जाए और अंत में save changes के बटन को click कर दे जैसे ऐसा करते हैं तो यह setting आपके email में लागू कर दिया जाएगा देखें हमारी email id दुबारा यहाँ पर load हो रही है load होने के बाद देखें यह हिंदी में हमारे सामने display हो रही है जैसे देखें यहाँ पर प्राथमिक जो की primary था यहाँ पर social देखें तो समाजिक है और यहाँ पर दे इससे पहले या जो भी email English में टाइप होकर आएंगे वो mail हिंदी में नहीं बतले जाएंगे जो भी mail हिंदी में टाइप करके आएंगे वो mail आपको हिंदी में display होगे तो दोस्तों आशा करते हैं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब किये बगार मत जाईएगा तो मिलते हैं आपको दोस्तों ऐसे ही निव टिप्स और ट्रिक की वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जय हिन जय भारत